दोस्तों आपको बता दूं, अगर नहीं पता है कि रेनॉ अपनी जो डस्टर है उसका एक टर्बोचार्ज पेट्रोल वर्जन जो है इंडिया में लाने वाला था और आज फाइनली उसको पूरी तरीके से लॉन्च कर दिया है इंडियन मार्केट में। आपको यहाँ पे बता दूं कि इसमें आपको वन पॉइंट थ्री लीटर्स की कैपेसिटी का एक टर्बोचार्ज पेट्रोल इंजन देखने को मिल जाएगा। इसके अलावा बाकी सारे भी बातें हम करने वाले हैं इसके बारे में, जो भी इंफॉर्मेशन हमारे पास आई है। तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Autowhizz पे। मेरा नाम है हर्षित और आज हम बात करने वाले हैं renault duster turbo के बारे में। तो चलिए दोस्तों अब वीडियो को शुरू करते हैं और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ एक लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तो देखिए यहाँ पे दोस्तों सबसे पहले आपको बताना चाहूँगा कि ये जो renault duster turbo है इसको पहली बार ऑटो एक्सपो ट्वेंटी ट्वेंटी में शोकेस किया गया था और उसके बाद अब जो है इसको पूरी तरीके से इंडिया में लॉन्च कर दिया गया है। आपको यहाँ पे मैं बताऊंगा कि इसके प्राइस के साथ में क्या क्या स्पेसिफिकेशंस आपको मिलती हैं वो मैं पूरी एक्सप्लेन करूंगा। तो यहाँ पे देखिए जो नई duster turbo आई है इसमें आपको वन पॉइंट थ्री लीटर्स की कैपेसिटी का एक इंजन देखने को मिलता है, पेट्रोल इंजन, जिसका प्राइस स्टार्ट होता है, जो कि नॉर्मल वाला है वो स्टार्ट होता है ten point four nine lakh rupees से, एक्स शोरूम है। और इसमें आपको जो है ट्रांसमिशन की अगर बात करी जाए तो इसमें मैनुअल ट्रांसमिशन मिलता है। इसके अलावा आपको बता दूं ये वेरिएंट जो है ऑलमोस्ट दो लाख रुपए ज़्यादा महंगा है, जो कि अभी प्रेजेंट में वन पॉइंट फाइव लीटर्स वाले पेट्रोल इंजन के साथ डस्टर बेची जाती है, जो कि नेचुरली एस्पिरेटेड पेट्रोल इंजन है, उससे ऑलमोस्ट दो लाख रुपए महंगा है। मेरे हिसाब से अगर आप देखेंगे कि इसमें टर्बोचार्ज पेट्रोल इंजन मिलता है तो मेरे ख्याल से दो लाख का इंक्रीमेंट किया है वो ठीक एक तरीके से आप कह सकते हैं। देखिए दोस्तों ये तो मैंने आपको जो इसका बेस वेरिएंट था आर एक्स ई उसके बारे में बताया। अब अगर बात करी जाए टॉप एंड वेरिएंट के बारे में जो कि आर एक्स जेड है उसके बारे में अगर आपको बताऊं तो इसका जो मैनुअल वाला वर्जन है, ट्रांसमिशन वाला वर्जन, उसकी price almost eleven point nine nine lakh rupees है। और अगर बात करी जाए सी वी टी वाले वर्जन की तो उसकी प्राइस जाती है thirteen point five nine lakh rupees तक। तो कुछ इस तरीके से आपको इसका टॉप एंड वेरिएंट की कीमत मिल जाती है। अब देखिए फाइनली आपको इसके मिड वेरिएंट के बारे में भी बता दूं तो इसका जो आर एक्स एस है उसका प्राइस स्टार्ट होता है eleven point three nine lakh rupees से। तो दोस्तों कुछ इस तरीके से आपको सारा प्राइसिंग वगैरह देखने को मिल जाएगा रेनॉ टर्बो में। अब देखिए दोस्तों यहाँ पे एक चीज़ बड़ी इंटरेस्टिंग आपको बताना चाहूँगा, इसके जो डायरेक्ट राइवल्स हैं जैसे कि क्रेटा और सेल्टॉस, इसकी प्राइस काफ़ी ज़्यादा है, ऑलमोस्ट इससे पाँच लाख रुपए तक ज़्यादा है। तो वो जो चार्ट है वो आप अपनी स्क्रीन पर इस टाइम देख पा रहे होंगे। तो काफ़ी ज़्यादा मेरे ख्याल से इसके जो कॉम्पिटिटर्स हैं वो महंगे आते हैं। अब देखिए दोस्तों फाइनली आपको बताना चाहूँगा ये जो इंजन इंट्रोड्यूस किया गया है renault duster turbo में, इसके पावर आउटपुट्स के बारे में। तो यहाँ पे आप जान लीजिए ये जो वन पॉइंट थ्री लीटर्स की कैपेसिटी का टर्बोचार्ज पेट्रोल इंजन है ये आपको फोर सिलेंडर इंजन मिल जाता है। इसके अलावा इसके जो बी एच पी पावर है वो one fifty six B H P produce करता है और two hundred forty four fifty four N M का टॉर्क जनरेट करने में केपेबल है। तो काफ़ी ज़्यादा पावरफुल इंजन आपको मिल जाता है और रेनॉ का ऐसा कहना है कि इस सेगमेंट में सबसे ज़्यादा पावरफुल है। इसके अलावा ट्रांसमिशन के बारे में जैसा मैंने आपको बता दिया कि मैनुअल और सी वी टी दोनों ही ऑप्शन मिल जाते हैं। तो कुछ इस तरीके की सारी चीज़ें आपको इस रेनॉ की duster turbo के अंदर देखने को मिल जाएंगी।
देखिए इसके अलावा दोस्तों फाइनली अगर बात करी जाए इसके इंजन के बारे में एक चार्ट मैं दे दूंगा, इसके स्टीयरिंग व्हील के बारे में, सस्पेंशन के बारे में, ब्रेक के बारे में, व्हील्स और टायर्स के बारे में, डायमेंशंस और कैपेसिटी के बारे में, ओवरऑल सारी चीज़ें एक चार्ट में आपको मैं दे दूंगा, तो वो आप अपनी स्क्रीन पर इस टाइम देख पा रहे होंगे, जो कि काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन जो है वो आपको पता चल जाएगी। तो दोस्तों फाइनली ये था एक छोटा सा वीडियो जिसमें मैंने आपको थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन दी जो कि आज ही गाड़ी लॉन्च हुई है renault duster turbo उसके बारे में। इसके अलावा थोड़े से जो इंजन के बारे में स्पेसिफिकेशंस हैं वो बताए, इसके अलावा थोड़ी सी बाकी और चीज़ें बताई। तो दोस्तों अब आप मुझे बताइएगा कि आप क्या सोचते हैं इसके बारे में, नीचे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। इसके अलावा अगर आपके पास कोई भी क्वेश्चन या फिर सजेशन है मेरे लिए तो वो भी मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। तो चलिए दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ एक लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर दीजिएगा। तो चलिए finally at last, thank you for watching, drive safe and until next video, good bye.